हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GS Vision Academy पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी 2023। मतलब ये जो है current affairs है और ये फरवरी माह का current affairs है, फरवरी 2023 और भाग एक है, इसके बाद पार्ट टू भी आएगा। तो दोस्तों एक चीज़ बता दूं मैं, अगर आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, चाहे आप ऑल इंडिया बेस पे या फिर पर्टिकुलर स्टेट वाइज जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। बता दूं एसएससी रेलवे ग्रुप डी की तैयारी होने वाले, तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ आने वाले छात्रावास अधीक्षक, सीजी हॉस्टल वार्डन, आने वाले शिक्षक भर्ती परीक्षा और जो भी एग्जाम आपका आयोजित हो रहा है एपीओ, एबीओ, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो शुरू करते हैं बिना देरी के, और शुरू करने से पहले चैनल में पहली बार आए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इस तरह का वीडियो आप, आपको प्रोवाइड होता रहे, नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसके लिए बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा और अच्छा लगने पर लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन है, हाल ही में नीति आयोग का नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा आप लोग। आप I am P टिक कर लीजिए मेरे तरफ से, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है सीजी व्यापम या हॉस्टल वार्डन की बात करें तो ये क्वेश्चन पहला ही बन जाता है, क्योंकि नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है नीति आयोग का। तो क्वेश्चन का सही आंसर होगा ए बी वी आर सुब्रमण्यम। तो देखिए ये जो है नीति आयोग के नए सीईओ बने हैं बी वी आर सुब्रमण्यम। नीति आयोग की अध्यक्षता देश के प्रधानमंत्री करते हैं, ये सभी आपको पता है, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। उपाध्यक्ष की नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। पी वी आर, यहाँ पे आप देख सकते हैं बी पी आर सुब्रमण्यम पूर्व आई ए एस ऑफिसर थे, वर्तमान में नीति आयोग का नया सीईओ नियुक्त किया गया है। ये किन की जगह लेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, तो ये चीज़ याद रखिएगा, परमेश्वरन अय्यर की जगह ये लेंगे। किन की जगह लेंगे? पर परमेश्वरन अय्यर की जगह। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट था इस क्वेश्चन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आईएसएसएफ विश्व कप के पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल में वरुण तोमर ने कौन सा पदक जीता है? तो देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह से जो आ, खेल से संबंधित क्वेश्चन है पूछे ही जाते हैं एग्जाम में। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा कांस्य पदक किसने जीता है? वरुण तोमर ने। अब देखिए इंपॉर्टेंट क्या बन सकता है कि ये कितने मीटर एयर पिस्टल में है, तो ये 10 मीटर एयर पिस्टल में है, ये याद रखना है आपको, और नाम याद रखना है वरुण तोमर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, I S S आईएसएसएफ वर्ल्ड कप के 10 metre air pistol mixed team का स्वर्ण पदक किस देश ने जीता है? तो देखिए मिक्स्ड टीम का स्वर्ण पदक जो है 10 मीटर एयर पिस्टल का किस देश ने जीता है, तो ये अलग क्वेश्चन बन जाता है। तो ये दोनों क्वेश्चन तो दूसरा, तीसरा और पहले, ये तीनों के तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। ये भारत ने जीता है। किसने जीता है? भारत ने। और कितने मीटर का मिक्स्ड है? तो 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम का नाम आपको याद रखना है रुद्राक्ष बाला साहब पाटिल, रुद्राक्ष बाला साहेब पाटिल और नर्मदा नितिन वाली टीम ने आईएसएसएफ विश्व कप 2023 का गोल्ड मेडल जीता है। इसने क्या जीता है? Gold medal. तो ये याद रखिएगा, स्वर्ण पदक यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो जो जो इंपॉर्टेंट फैक्ट बनते जाएगा उसे हम देखेंगे अलग से, रिलेटेड करके आपको रिलेट करके पढ़िए, बहुत ज़्यादा आपके लिए महत्वपूर्ण होगा एग्जाम के लिए आने वाला। नेक्स्ट आपका दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, फिल्म महोत्सव या समारोह 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये, ये जो है रणबीर कपूर, सही आंसर होगा रणबीर कपूर। तो दादा साहब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव 2023 का हाल में आयोजन मुंबई में किया गया। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जगह पूछा जाता है, याद रखेंगे। तो जगह आपको याद रखना है। अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 का जो आयोजन हुआ है ये मुंबई में किया गया है और इस समारोह में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इंपॉर्टेंट फैक्ट आप आई पे टिक करते चलिए। बेस्ट फिल्म का अवार्ड जो है विवेक अग्निहोत-, अग्निहोत्री द्वारा निर्देशित फिल्म द कश्मीर फाइल्स को चुना गया। तो ये इंपॉर्टेंट है। कौन सा? The Kashmir files. और ये किसके द्वारा निर्देशित है ये भी पूछा जा सकता है, तो विवेक अग्निहोत्री द्वारा निर्देशित ये फिल्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, यह विघ्नेश एन आर भारत के किस क्रम के ग्रैंड मास्टर बने हैं? विघ्नेश एन आर भारत के किस क्रम के ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो ये जो है भारत के अस्सीवां नंबर के ग्रैंड मास्टर बने हैं और इन्होंने जर्मनी के इंटरनेशनल मास्टर इल्जा श्राइडर को हरा करके, तो ये नाम याद रखिएगा, इल्जा श्राइडर को हरा करके देश के अस्सीवें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस जो है ये आपका 21 फरवरी को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 21 फरवरी। अब इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। 1999 में, 1999 में 21 फरवरी को विश्व मातृभाषा दिवस के रूप में मनाए जाने का घोषणा किया गया था। किसके द्वारा? यूनेस्को के द्वारा। ये चीज़ याद रखिएगा आप लोग।
और यह 2000 से पूरे विश्व में मातृभाषा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो देखिए दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है और जब कोई भी आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो क्वेश्चन कहीं से पूछा जाता है, आपको सभी क्वेश्चन को देखते चले जाना है क्योंकि इंपॉर्टेंट कोई सा भी नहीं होता। जो भी सेट करने वाला था वो कहीं से भी क्वेश्चन सेट कर सकता है। चलिए नेक्स्ट है आपका, भारत की पहली सेमीकंडक्टर फैसिलिटी किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो पहली है ये भारत की, तो भारत में जो भी पहला बनता है उसे तो आपको याद रखना ही है। पहली सेमीकंडक्टर फैसिलिटीज़ ये जो है किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो ये है आपका गुजरात में स्थापित की जाएगी। किस में स्थापित की जाएगी? गुजरात में। और ये भारत की पहली सेमीकंडक्टर सेमीकंडक्टर फैसिलिटी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, हाल में केंद्रीय कैबिनेट ने हवाई सेवा समझौते को मंजूरी किस देश के साथ की है? तो केंद्रीय कैबिनेट ने हवाई सेवा की जो मंजूरी है वो किस देश के साथ समझौते की है? तो ये गुयाना के साथ की है। किस देश के साथ हुई है? गुयाना के साथ हुई है हवाई सेवे हवाई सेवा समझौते की मंजूरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल में न्यू स्टार्ट संधि से कौन सा देश अलग हो गया है? तो न्यू स्टार्ट संधि से कौन सा देश अलग हुआ है? इसका जो आंसर है रूस जो है अभी हाल में न्यू स्टार्ट संधि से अलग हो गया है। यह संधि, इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, 5 फरवरी 2011 को लागू की गई थी। कब की गई थी? 5 फरवरी 2011, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये डेट याद रखिएगा, ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा जीके से संबंधित। ये जो है इस संधि का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो विश्व की दो प्रमुख परमाणु शक्तियों को, किसको? विश्व की दो प्रमुख परमाणु शक्तियों के बीच खतरनाक जो हथियार बनता था उस होड़ को समाप्त करना था इसका उद्देश्य। और जो है रूस यूक्रेन युद्ध के बीच रूस के राष्ट्रपति ने इस संधि से हटने की घोषणा कर दी है, ऐलान कर दी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, the agriculture innovation mission for climate पहल में कौन सा देश शामिल हुआ है? बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, देखिए इसीलिए मैं टॉप क्वेश्चन आपसे कराने जा रहा हूँ आज, जो कर, कर रहे हैं हम लोग, बहुत अच्छे से करिएगा, ये ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। इसके बाद पार्ट टू आएगा, उसे भी पूरा जरूर देख लीजिएगा आप लोग। The agriculture innovation mission for climate पहल का हाल में इसमें जो है इस पहल में कौन सा देश शामिल हुआ है? तो करेक्ट आंसर होगा अपना देश भारत शामिल हुआ है इसमें, तो सी यहाँ करेक्ट आंसर होगा। यह संयुक्त राज्य अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात की एक संयुक्त पहल है। ये जो the agriculture innovation mission for climate है, ये संयुक्त राज्य अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात की एक संयुक्त पहल है। अमेरिका में भारत की इस पहल का स्वागत किया गया है। तो देखिए अमेरिका ने इस भारत की इस पहल का स्वागत किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय नौसेना ने समुद्री सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए किस देश के साथ ज्ञापन समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं? तो देखिए, भारतीय नौसेना ने समुद्री सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए किस देश के साथ ज्ञापन समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं? तो देखिए, समुद्री सुरक्षा को बढ़ावा दे रहे हैं, इसके लिए किसके साथ जो है ज्ञापन समझौता पर हस्ताक्षर हुआ है? तो ये जो है सेशेल्स, किसके साथ किया है? सेशेल्स के साथ हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हाल ही में डेंगू के बढ़ते प्रकोप के कारण स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा किस देश ने की है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, जो इंपॉर्टेंट उसे एमपी टिक करते चलेंगे आप लोग। तो डेंगू का बढ़ते प्रकोप के कारण किस देश ने स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की है? तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों यहाँ पर पेरू ने की है। और दक्षिण अमेरिका का एक देश है पेरू, और डेंगू के बढ़ते प्रकोप के कारण इन्होंने 90 दिनों के स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की है। कितने दिनों की? 90 दिनों की। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, विश्व बैंक के अध्यक्ष के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने किसका नाम नॉमिनेट किया है या किसको नॉमिनेट किए हैं? इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अभी ऐप टिक करके रख लीजिएगा। तो अजय बंगा का नाम इन्होंने क्या किए हैं, ये नॉमिनेट किए हैं विश्व बैंक के अध्यक्ष के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में उत्तर भारत का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो उत-, उत्तर भारत का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है ये किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये जो है हरियाणा में स्थापित किया जाएगा। कहाँ स्थापित किया जाएगा? हरियाणा में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, badminton Asia mixed team championship का कांस्य पदक किस देश ने जीता है? तो badminton Asia mixed team championship का जो कांस्य पदक है ये अपना देश भारत ने जीता है। किसने जीता है? भारत ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट है, 15 नंबर का क्वेश्चन। नेक्स्ट है आपका, बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति किसे चुना गया है? तो बांग्लादेश के जो नए राष्ट्रपति हैं ये हैं मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू। तो इनको जो है बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। बांग्लादेश के 22वें राष्ट्रपति हैं ये, ये याद रखिएगा क्रम। शहाबुद्दीन चिप्पू को चुना गया है, वह पूर्व राष्ट्रपति मोहम्मदन अब्दुल हमीद की जगह लेंगे। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल में किस मंत्रालय द्वारा स्वस्थ मन स्वस्थ घर पहल, देखिए स्वस्थ मन स्वस्थ घर पहल की शुरुआत किस मंत्रालय के द्वारा की गई है? तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा स्वस्थ मन और स्वस्थ घर पहल की शुरुआत की गई है। ये जो है नवंबर 2022 से अक्टूबर 2023 तक चलेगा, चलने वाली एक एक वर्षीय अभियान है। यह राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 के अनुरूप है। किसके अनुरूप है? 2017 के अनुरूप है। याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस तरह का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है। साथ ही इंडिया मूवमेंट 2019 पर केंद्रित है। तो ये दो चीज़ याद रखेंगे, स्वास्थ्य नीति 2017 के अनुरूप है और इंडिया मूवमेंट 2019 पर केंद्रित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में ICC men's player of the month award से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए ICC men's player of the month award और ये मिला है जनवरी का, जनवरी माह का ICC month men's I ICC men's player of the month award से किसे सम्मानित किया गया है? और दोस्तों ये है इसका सही आंसर शुभमन गिल। पूरा भा है, आधा भा हुआ है, इसे करेक्ट का करेक्शन कर लेंगे। तो देखिए शुभमन गिल को ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जो भी हमारा क्वेश्चन निकलता है आप लगातार जरूर देखा कीजिए, क्योंकि क्वेश्चन कहीं से ही बनता है, आधा आपको नहीं देखना है। पिछला जो हुआ है, जो हॉस्टल वार्डन की तैयारी कर रहे हैं, याद रखिएगा, जो पूछ पिछला समसामयिकी छत्तीसगढ़ का और राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय निकला है उसे भी आपको देखना है, क्योंकि बहुत ही जल्द आपका एग्जाम आने वाला है। तो आप प्रिपेयर रहिए, प्रिपेयर करते रहिए। आगे जो है आपका जो मैथ्स का है, कमेंट कर रहे थे, जरूर कराऊंगा मैं मैथ्स का भी, आप बिल्कुल आपको चिंतित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत।